नमस्कार दोस्तों, आज हम इस हाथ का एनालिसिस करेंगे। बहुत से कॉन्ट्रास्ट चीजें इसकी, इस पाम के अंदर। ये बिजनेसमैन है तो अंगूठा और उंगली छोटी है, थर्ड फैलेंज इनके उभरे हुए है, फेट लाइन बहुत बढ़िया है बिजनेसमैन की तरह, पर्वते गुरु अच्छा है, शुक्र अच्छा है, चंद्र अच्छा है, तो बुध दबा हुआ है। सारे कॉन्ट्रास्ट है इसके अंदर। अब एक एक चीजों को हम बारी बारी से ओपन करते हैं। प्लस माइनस है तो साथ में माइनस पॉइंट भी है। अब सबसे पहले इस पाम को देखें तो ये स्क्वायरिश पाम है, तो व्यक्ति मेहनती होता है अपने जीवन में। पाम का कलर गुलाबी काफी अच्छा है, तो ये भी प्रॉस्पेरिटी लाता है जीवन में और अधिक धन देता है। पर अंगूठा उसके सामने छोटा है, तो व्यक्ति का जो पर्सनालिटी होती है वो उभर कर नहीं आती व्यक्ति की। अंगूठे का जो फर्स्ट पोर है वो छोटा है और नुकीला नहीं है, तो जिद इतनी नहीं होती व्यक्ति में अपने कार्य के प्रति। छोटी उंगली काफी छोटी है, तो याद शक्ति, डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, कम्युनिकेशन, ये सारी चीजों में कहीं ना कहीं इनसे कमी रहती है। अभी नहीं करते कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, ये टाइप की टेंडेंसी होती है। अकाउंटेंसी के अंदर ये उतने एक्यूरेट नहीं हो पाते जो होना चाहिए। कम्युनिकेशन में उतने मास्टर नहीं होते। कम्युनिकेशन बुध पर्वत अच्छा होता तो थोड़ा सा सुधर भी जाता, तो बुध पर्वत दबा हुआ है तो ये भी एक माइनस पॉइंट है। यानी कॉन्ट्रास्ट है, पर उसके सामने कलर अच्छा है, फेट लाइन अच्छी है। अब ये सबसे बड़े माइनस पॉइंट एक बिजनेसमैन को जो डिस्टर्ब करते हैं, अगर उनकी उंगली छोटी है तो वो अकाउंट में उतनी अच्छी तरह से ध्यान नहीं रख पाते जिस तरह से ध्यान रखना चाहिए, आलस होता है व्यक्ति में। दूसरा, जो डॉक्यूमेंटेशन और फाइलिंग की जो पैटर्न होनी चाहिए वो इनकी नहीं होती, कम्युनिकेशन उतना मास्टर नहीं होता, तो ये सारे माइनस पॉइंट होते। पर सामने सूर्य, सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मत काफ़ी है। जो पोर है वो भी बढ़िया है, एक बिजनेसमैन के होने चाहिए उस तरह के है। अब चलते इनके बुध पर्वत पर। बुध पर्वत को देखें तो यहां से ये पार्ट दबा हुआ है और ये पार्ट केवल उभरा हुआ है इतना सा, तो ये माइनस पॉइंट है व्यक्ति के जीवन में। व्यक्ति अपनी भावनाओं को सामने रख नहीं पाता। जिस तरह से रखना चाहिए उस तरह से भावनाएँ रख नहीं पाता और कहीं ना कहीं उसको माइनस पॉइंट मिलता है। और बिजनेस के अंदर भी जब बुध पर्वत दबा होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति वो जो लेवल प्राप्त होना चाहिए वो नहीं कर पाता, माइनस पॉइंट होता है। मैं इसका उपाय इनको दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है। और बुध की रेखा यहाँ से निकली है तो ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट की ओर इशारा कर रही है और बहुत सी खड़ी लाइन है, तो ये एक प्लस पॉइंट है व्यक्ति के जीवन में। कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी इस लाइनों के कारण दूर हो रही है। अब चलते इनके सूर्य पर्वत पर। सूर्य पर्वत पर देखे तो कोई स्ट्रांग रेखा सूर्य रेखा नहीं, यहाँ तक स्ट्रांग चली, फिर यहाँ से स्ट्रांग होकर आगे बढ़ी, बीच में लाइट है और एक प्रॉपर्टी की साइन बढ़िया बनी हुई है, पर जीवन रेखा पर इसका फल बहुत लेट दिख रहा है, पर मिलेगा जरूर। मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग इनके जीवन में बनने वाले, तो ये प्लस पॉइंट है इनके जीवन में। एक सूर्य रेखा को मिलाकर इस तरह से एक सपोर्ट बन रहा है, तो व्यक्ति अपने जीवन में स्थिर जीवन रहता है उसका, ज़्यादा उतार चढ़ाव उसके जीवन में आते नहीं, तो ये भी प्लस पॉइंट है। अब शनि पर्वत की ओर चलते, शनि पर्वत पर स्ट्रॉन्ग रेखा अप टू एंड तक है, तो बुढ़ापे तक इनके पास धन की कोई कमी नहीं रहने वाली। और इस रेखा का जो अंत पार्ट है वो सूर्य पर्वत की ओर देख रहा है, यानी व्यक्ति विदेश से धन अर्जित करता है। उनके जीवन में इस तरह का कुछ ना कुछ होता है जिसके द्वारा वो विदेश से धन अर्जित करता है। और यहाँ पर इस तरह से मनी रिसीविंग एंटीना बने हुए, तो ये भी ज़्यादा मात्रा में व्यक्ति के आम इंसान से ज़्यादा धन इनके जीवन में आता है। अब चलते गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत काफ़ी अच्छा है, उभरा हुआ भी है और अपनी जगह पर उभरा हुआ है, तो ये प्लस पॉइंट है। उस पर हॉरिजॉन्टल रेखाएं भी है, तो ये भी व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट करती है। खड़ी लाइन है और उसके द्वारा बनने वाले स्क्वायर भी है अंदर, तो खड़ी लाइन है तो कंटिन्यू प्रोग्रेस इनके जीवन में होता रहेगा। प्लस ये जो स्क्वायर है ये व्यक्ति को 32 साल के पहले खुद का घर, 36 साल पर अथॉरिटी पोजीशन पर बहुत बार लोगों के हाथ में देखा गया है। ये स्क्वायर 32 साल के बाद भी होता है, या ऐसा भी होता है 32 साल के पहले इन्होंने खुद का घर नहीं तो कोई ना कोई प्रॉपर्टी ऐसी ली रहती है घर के बदले, या तो प्लॉट ले लेता कोई व्यक्ति या कोई दुकान ले लेता है, पर उसके जीवन में कोई ना कोई प्रॉपर्टी आती जरूर है बत्तीस साल के पहले, अगर ये स्क्वायर पहले बना होता है तो। बाद में बनता है तो वो लाभ नहीं मिलता, पर छत्तीस साल के बाद व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। ये गारंटी है व्यक्ति की। छत्तीस साल पर वो हंड्रेड परसेंट अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। और यहां पर जो ये मोल है ये ज़्यादा कोई नुकसान नहीं देता, केवल एक नुकसान ही होती है इससे। बुजुर्ग व्यक्ति जो होते हैं, हम इनसे जो बड़े होंगे उनसे हमेशा इनको डांट मिलेगी। कितना भी अच्छा कार्य करने दो, एक करोड़ रुपया भी ये घर में कमा कर लाएंगे, फिर भी इनको बुजुर्गों से डांट पड़ेगी, पड़ेगी, पड़ेगी। ये मोल उसके, उसका सूचक है। इनको डांट पड़ने ही वाले, कितना भी अच्छा काम कर ले ये जीवन में, पर डांट जरूर मिलेगी। और इतना अच्छा गुरु पर्वत उभरा हुआ अपने आप में अच्छी खासी पारिवारिक सुख देता है, अच्छा खाने का हुनर देता है, व्यक्ति फूड का शौकीन होता है और अपने व्यापार का विस्तार भी अच्छा करता है। तो ये सारे प्लस पॉइंट है। अब चलते हैं अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल भी अच्छा खासा है, पर उस पर जो बारीक रेखा है ये चिंतित स्वभाव पर ज़्यादा रेखाएं नहीं है, दिख रहा है इस तरह से। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो शरीर के अंदर एनर्जी अच्छी खासी होती है व्यक्ति के, तो ये प्लस पॉइंट है। अब इनका भारी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, उभरा हुआ। ये जब किसी से मिलते होंगे तो एकदम कंफर्टेबल फील सामने वाला व्यक्ति करता होगा, और ये भी व्यापार में सहायक होता है। ये इनके माइनस पॉइंट के सामने ये प्लस पॉइंट है। जब किसी से आप मिलते हो और सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा तो आपसे व्यापार हंड्रेड परसेंट वो करेगा, क्योंकि उसको भरोसा बैठता है। तो ये व्यापार में सहायक होता है भारी मंगल। उभरापन सामने वाले को कंफर्टेबल फील कराता है, कंफर्टेबल सामने वाला फील करता है तो उसके द्वारा बिजनेस होता है, तो ये प्लस पॉइंट है। अब चलते इनके चंद्र पर्वत पर। इतना उभरा चंद्र पर्वत बहुत सारी अच्छी पॉजिटिव सोच देता है, बहुत सारा ज्ञान देता है, प्लस विदेश से धन अर्जित करने के बहुत अच्छे मौके देता है ये। इस तरह का चंद्र पर्वत वाला व्यक्ति बहुत अच्छा कार्य जीवन में कर सकता है।
ये पानी से रिलेटेड, सफ़ेद चीज़ों से रिलेटेड, दूध से रिलेटेड अगर कोई बिजनेस करे तो ह्यूज लेवल की वेल्थ ये जीवन में अर्जित कर सकते हैं। एक चंद्र अच्छा है और इनका एक गुरु भी अच्छा है, तो फूड से रिलेटेड काम भी ये जीवन में कर सकते हैं। पर चंद्र से रिलेटेड काम करे तो ह्यूज लेवल की, या तो विदेश से संबंध रखे तो ह्यूज प्रॉफिट होगा। पानी, दूध या सफ़ेद चीज़ों से रिलेटेड कोई भी काम करेंगे तो इनको अच्छा खासा जीवन में प्रॉफिट हो सकता है। और विदेश में आने जाने की रेखा भी इनकी बनी हुई है। जब इतना चंद्र पर्वत हो, व्यक्ति विदेश से संबंध नहीं आए, ये बात में दम ही नहीं। व्यक्ति का हंड्रेड परसेंट विदेश से संबंध आता है और इनका कंटिन्यू जाना आना भी हो सकता है इस लाइन के कारण, और कभी लॉन्ग स्टे भी हो सकता है। बहुत बार तो इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति को विदेश में भी सेटल कर देता है बिना कोई फॉरेन की लाइन के बिगर। और ये ट्रैवल लाइन है इनके जीवन में, बार बार जाना आना इनका विदेश में लगा रहेगा। अब इनके शुक्र पर्वत को देखते, उसके पहले इनके मनी ट्रायंगल को देखते। ये बुध रेखा ह्यूज लेवल की बुध रेखा, जब इस तरह की बुध रेखा होती है तो व्यक्ति धीरे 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 बहुत बड़े कॉरपोरेशन का निर्माण करता है। अगर कहीं पर जॉब भी करता है तो व्यक्ति बहुत बड़े कॉरपोरेशन का निर्माण करता है या बहुत बड़े कॉरपोरेशन में काम करता है, या खुद का अगर कर रहा है व्यक्ति काम तो भी अपने व्यापार को बहुत बड़े स्तर पर पहुंचा देता है। ये बुध रेखा में इतना दम है। और इनके हाथ के नीचे सैकड़ों लोग काम करते हैं। जैसे जैसे समय गुजरेगा ह्यूज लेवल का काम इनके जीवन में होने वाला है इस रेखा के कारण। ये बहुत प्लस पॉइंट है इनके जीवन में। और इसके द्वारा बनने वाला क्लियर कट इतना बड़ा मनी ट्रायंगल, ये बहुत बड़े इनकम के स्रोत क्रिएट करेगी इनके जीवन में, बहुत ह्यूज लेवल में। तो कहीं पाम पर कोई माइनस पॉइंट है बिजनेस से रिलेटेड, मैं डिस्कस कर रहा हूं ओनली बिजनेस से रिलेटेड माइनस पॉइंट है, तो कितने सारे पॉजिटिव पॉइंट भी है। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर है तो उभरा, पर बहुत सारी बारीक रेखाएं है जो इनको जीवन में बाधाएं लाएगी। ऐसा लगता होगा किसी ने इनको पकड़ के रखा है, जकड़ के रखा है, इनके पास जो एबिलिटी है वो यूज नहीं हो रही है। इस तरह की फीलिंग इनको हंड्रेड परसेंट आती होगी। आज इनकी थर्टी सेवन की एज है, एक्सट्रीम लेवल की इनको ये फीलिंग होगी। और इसका भी मैं इलाज इनको व्हाट्सएप पर दे दूंगा, बहुत आसान इलाज है।
तो ये पर्वत बहुत अच्छा है, गुलाबी है, सब कुछ है, पर ये बारीक रेखाएँ आकर इस पर्वत को जो जीवन में आगे बढ़ने के जो रास्ते हैं उसमें रुकावटें लाती है ये रेखाएँ। अब चलते हैं इनके हार्ट लाइन पर। हार्ट लाइन को देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर इस तरह से जा रही है और इस लाइनों पर यहाँ पर बहुत सारी फ्लड लाइनें भी बनी है। तो व्यक्ति खुश मिजाज रहने वाला व्यक्तित्व रहता है। दुख भी आया तो एक इनके पाम पर दुख तो दिख ही नहीं रहा है, पर फिर भी दुख आता है तो व्यक्ति एक सर्टन लेवल तक व्यक्ति दुख सहन करता है, उसके बाद वापस खुशी के पल ढूंढता है। और ये इस तरह की हार्ट लाइन, व्यक्ति सच्चा प्रेमी होता है। ये लोग जवानी में प्यार का प्रदर्शन भी करते, इस तरह का भी नेचर होता है। जैसे पिक्चरों में देखते शाहरुख खान लव करते देखता है, इस तरह की लव इनकी सोच रहती है। बहुत प्रेमी होते, सबको प्यार बांटते, सभी को प्यार बांटते। इनके हाथ के नीचे काम करने वाले लोग हो, परिवार के लोग हो, सभी से प्यार इनका होता है, सबसे प्यार करते। ये बहुत अच्छे नेचर के लोग होते और निर्णय लेते, भावनाओं से निर्णय लेते। प्लस गुरु पर्वत से जब टच होकर रेखा निकलती है तो विश्वासु भी बहुत होते हैं। ये किसी एक को चाहे तो उसी को चाहकर पूरी जिंदगी निकाल लेते, इस तरह की अच्छी मानसिकता होती है। हाँ, इनको मायूसी मिलती है जब सामने इन्होंने जितना दिया रहता उसके सामने नहीं मिलता तो ये मायूस होते और कहीं और दिमाग लगाने की कोशिश करते, पर फिर भी जितनी कोशिश होती है ये स्टिक होते, रिलेशन में कहीं इधर उधर भटकते नहीं। अब चलते हैं इनके माइंड लाइन पर। माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है और जीवन रेखा से ही शुरू होकर चल रही है, तो ये प्लस पॉइंट है इनके जीवन में। स्ट्रेट है, अच्छी खासी बुद्धि कौशल है और कहीं पर भी माइंड लाइन पर मुझे कोई दोषारोपण दिख नहीं रहा। हाँ ठीक है, थोड़ी सी मोटी है तो इस पीरियड में थोड़ी याद वाली जो शक्ति है वो थोड़ी सी एनर्जी, उतनी याद शक्ति में कहीं कमी होगी, पर व्यक्ति इस तरह से जब जाड़ी लाइन हो जाती है तो याद करने के डिफरेंट तरीके ढूंढ लेता है और वो याद रखता है, पर तरीके डिफरेंट होते, आम लोगों के तरह तरीके नहीं होते। इसके सिवा कोई प्रेशर मुझे इनकी माइंड लाइन पर दिख नहीं रहा है, स्मूथ है। अब चलते इनकी जीवन रेखा। जीवन रेखा भी काफ़ी स्मूथ है। यहाँ पर थोड़ा सा सफलता भी दिखा रहा है, ट्रायंगल भी है तो पढ़ाई लिखाई भी अच्छी की होगी इन्होंने। लगभग उम्र 20 साल तक अच्छी खासी पढ़ाई की होगी और उसके बाद इनकी जो जीवन रेखा संघर्ष दिखा रही है यहाँ तक, ये उम्र होगा इनका 30 साल तक के आसपास का या 28 साल तक। और उसके बाद धीरे धीरे मीठा संघर्ष शुरू हुआ और ये संघर्ष रहा होगा इनका लगभग बत्तीस तैंतीस साल तक। उसके बाद इनकी अच्छी खासी गाड़ी आगे स्मूथ चल रही है। और इनका एक प्रश्न था, मेरा घर कब बनेगा खुद का, तो ये अच्छी साइन बनी हुई है मल्टीपल, पर इनके यहाँ पर ट्रायंगल बन रहे, बहुत लेट ट्रायंगल बन रहे इनके जीवन में। तो मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख तो इनको लिखा हुआ है, पर काफ़ी लेट उम्र में दिख रहा है। एज पर पामिस्ट्री के हिसाब से ये लगभग 45-50 के आसपास के आ कंटिन्यू फिर इनके ट्रायंगल बने हुए, और ये ट्रायंगल इनको प्रगति भी देंगे, प्रॉपर्टी का लाभ भी कंटिन्यू मिलेगा, पर ये होगा लगभग 45 के आसपास। और इनकी जीवन रेखा स्मूथ है, यहाँ से ये कन्वर्ट होकर इस तरह से चल रही है। तो हो ना हो ये विदेश में भी सेटल का चांसेस बढ़ जाता है इनका, जब इस तरह से जीवन रेखा निकलती है तो। और एक रेखा यहाँ पर अगर ये रेखा है तो हो ना हो पेट की खराबी भी इनके जीवन में हो सकती है। अब एक ऐसी रेखा निकली है फेट लाइन, जो यहाँ से शुरू होकर इस तरह से मुड़कर एक पूरी जीवन रेखा में समा गई। तो इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये एक्सट्रीम महत्वाकांक्षी व्यक्तित्व दिखाता है। जब कोई फेट लाइन गुरु की तरफ मुड़ जाए तो व्यक्ति का एक्सट्रीम, ये पाम पर ऐसा लगता है जैसे डबल माइंड लाइन हो, पर ये माइंड लाइन नहीं है। इनसे मेरी विस्तार से बात हो चुकी है, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे तब जाके निर्णय पर पहुंचा कि ये फेट लाइन है और ये फेट लाइन महत्वाकांक्षी व्यक्तित्व की ओर इशारा कर रही है। जब भी कोई गुरु पर्वत की ओर रुख होता है आपके फेट लाइन का, तो व्यक्ति काफी महत्वाकांक्षी होता है। और यहाँ से इनके जीवन की फेट लाइन शुरू हुई है और आगे ऊपर जा रही है, और एक यहाँ से शुरू होकर इस तरह से आगे बढ़ रही है। तो इनके जीवन में कोई ना कोई ऐसा कार्य है जो एक आया की तरह हो, वो भी कंफर्मेशन हो गई है।
किसी और के प्रोडक्ट को ये सेल कर रहे होंगे या किसी और की सर्विस को ये बेच रहे होंगे। और मैंने ये इनसे कंफर्म भी किया है, जब आपकी कोई फेट लाइन इस तरह से सूर्य और शनि के बीच में से चले तो व्यक्ति इस तरह का कार्य करता है, किसी और के बच्चे को बड़ा करता है, मीन्स आया, यानी किसी और के प्रोडक्ट को या किसी और की सर्विस को इस तरह से सेल देकर या सर्विस देकर उसको बड़ा करता है, तो इस तरह का तो इनके जीवन में वो रोल भी है। प्लस एक कंटिन्यू फेट लाइन इनके जीवन में चल रही है और उस फेट लाइन पर कहीं पर भी कोई बाधा नहीं दिख रही है, केवल एक छोटी सी बाधा उम्र लगभग बत्तीस के आसपास इनके जीवन में थोड़ी सी आई होगी और ये यहाँ पर और यहाँ पर एक बाधा दिख रही है। ये उम्र होगी लगभग उस जो आया वाला काम है उस पर होगी लगभग थर्टी नाइन या थर्टी एट के आसपास और फोर्टी टू फोर्टी थ्री के आसपास। बाकी छोटी मोटी रेखाएँ अगर काट रही है तो एक बिजनेस के अंदर छोटे मोटे लॉस होते हैं, उसको गिना नहीं जाता। बाकी स्मूथ एकदम नॉर्मल सी लाइन ऊपर तक जा रही है, यानी बुढ़ापे तक इनको धन संग्रह ही करना है, कोई नुकसान कहीं पर भी दिख नहीं रहा है। तो ये प्लस पॉइंट है। और ये जो रेखा है ये भी गुरु पर्वत की ओर जा रही है, तो आदर्शवादी व्यक्तित्व की ओर इशारा कर रही है। और ये कंप्लीट विदेश से धन प्राप्ति। अब इनका सवाल था मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जाना या नहीं जाना, पर जनरली अगर मेरा एक्सपीरियंस बताए पामिस्ट्री का, तो मैं जब गुलाबी पाम देखता हूं तो उसको ज़्यादातर कहता हूं कि आप ट्रेडिंग के अंदर ही स्टिक रहो। मैन्युफैक्चरिंग के लिए ये लाइन है डार्क चाहिए, डार्क ब्राउन या ब्लैकिश उस तरह की होती है, तो व्यक्ति मैन्युफैक्चरिंग में काफ़ी सफल होता है। दूसरा, इनका लोखंड की तरफ भी ध्यान जा रहा है, लोखंड के लिए भी लाइनें डार्क चाहिए। हाँ, ये ट्रेडिंग कोई भी चीज का कर सकते हैं, अगर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर फिर भी लोखंड के लिए मैं कहूँगा जो फेट लाइन है और ये जो भी लाइन है ये डार्क चाहिए, डार्क ब्राउन चाहिए या ब्लैकिश चाहिए, तो आपको ज़्यादा उससे अर्न कर पाओगे, नहीं तो उतना अर्न नहीं कर पाओगे। हाँ, ये चंद्र से रिलेटेड विदेश से अपना व्यापार बढ़ाए तो बहुत अच्छा होगा। अगर ये गुरु से रिलेटेड, फूड से रिलेटेड भी काम करेंगे तो अच्छा है इनको। पर सबसे अच्छा पार्ट इनका ये है जो मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया, उस जगह पर ध्यान लगाए तो काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस इनको जीवन में मिल सकता है। शुक्र से भी मिल सकता था, पर उस पर आड़ी लाइनें बारीक आने के कारण थोड़ा इफेक्टेड है, तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा।
तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।